Hey everyone, how are you? Hope करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाई हूँ Afghani Egg curry. आप देख सकते हैं कि किस तरीके का बनकर रेडी हुआ है। अब चलिए इसका प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने वन टोमेटो, वन ऑनियन और थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ एंड उसका डंठल और फिर मैंने दो हरी मिर्च और एक इंच टुकड़ा अदरक का लिया है। ये देखिए मैंने टोमेटो को रफ, रफली चॉप कर लिया है। अब मैं प्याज को भी ऐसे ही कट कर लूँगी। आप देख सकते हैं क्योंकि मुझे इसे ग्राइंड करना है तो इसे ज़्यादा फाइन चॉप करने की ज़रूरत नहीं है। और ये वन इंच टुकड़ा अदरक का है और आठ से दस मैं लहसुन की कली लूँगी। ये देखिए मैं लहसुन को भी छील लूँगी और उसके बाद फिर इस तरीके से लहसुन को छील लेना है। और फ्रेंड्स अगर चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप मेरी वीडियोज़ को देखें और घर में ट्राई करें। तो ये देखिए अब चलिए अंडे को हम फ्राई करेंगे, जिसके लिए मैंने कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और इसमें थ्री टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है, उसे भी अच्छे से गर्म कर लिया है। कढ़ाई के चारों तरफ ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है, मैंने नहीं लगाया। तो ये देखिए हमारा जो एग है वो चिपक गया है। अब इसमें मैंने हल्दी, नमक और कश्मीरी मिर्च डाला है, जिससे कि हमारा अंडे का कलर बहुत अच्छा आए और इसके अंदर मसाला भी चला जाए, जैसे कि नमक वमक अच्छे से घुस जाए और हमारा एग करी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हम अंडे को फ्राई कर लेंगे। अंडे को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसका कलर आने तक ही भूनना है इसे। तो हमारा अंडा लगभग फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे अब हम निकाल लेते हैं। अंडे सभी अंडों को इसी तरीके से हम निकाल लेंगे। अब जो हमारा तेल बचा है ना, इसमें हम सारे वो सब्जियों को जो मैंने कट करके रखा है इसको डालेंगे, जैसे प्याज हो गया, टमाटर हो गया और अदरक, लहसुन और फिर हरी मिर्च, सभी चीज़ों को हम डाल देंगे और इसे सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो सभी चीज़ों को हम सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब के बेल बगल में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस करें और मेरी नई नई वीडियोज़ आपको मिलते रहेगी और आप देखकर ट्राई कर सकते हैं घर में। ये Afghani Egg curry ना बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है, तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। ये देखिए हमारा प्याज ये सब सॉफ्ट हो चुका है लगभग और इसमें मैं काजू डाली हूँ, पाँच, ज़्यादा नहीं डाली हूँ क्योंकि मेरा एक करी अंडा पाँच ही है तो ग्रेवी ज़्यादा हो जाएगा। तो फिर मैंने ये सब सभी चीज़ों को थोड़े थोड़े मात्रा में लिया है। अब देखिए हमारा सॉफ्ट हो चुका है मसाला, तो इसके लिए हम चलिए अब मसाला बनाएंगे। इसको पीस लेंगे अच्छी तरह से। ये हमारा सॉफ्ट हो चुका है लगभग।
अब इसे हम निकाल लेंगे और थोड़े देर के लिए आप ठंडा कर लेना, उसके बाद ग्राइंड करना इसे, वरना हाथ जलने का भी रहता है डर वैसे। तो आप देख सकते हैं, चलिए इसे हम निकालते हैं। निकाल कर थोड़े देर के लिए ठंडा कर लेंगे, उसके बाद इसको ग्राइंड कर लेंगे। अब इसी कढ़ाई में हम थोड़े से सरसों तेल को और डालेंगे और उन सभी मसालों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और फिर ये देखिए 3 टेबल स्पून फिर मैंने ऑयल डाला है। ये ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो मैं कुछ खड़े मसाले डालूँगी, जैसे कि हो गया तेज़पत्ता, लौंग, बड़ी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा है, जावित्री है, सब थोड़े मात्रा में मैंने लिया है। एक हरी इलायची है, एक बड़ी इलायची है और फिर थोड़ा सा जीरा पाउडर है, जीरा है सॉरी <laughs> साबुत जीरा है। और फिर मैंने जो ग्राइंड किया था मसाला उसको डाल दी हूँ और उसे अच्छी तरह से चला लूँगी। ये देखिए, अब मसालों को मैं अच्छे तरह से भून लूँगी जिससे कि हमारा ग्रेवी अच्छा बनेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है। Afghani egg curry आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये गया नमक स्वाद के अनुसार और ये गया धनिया पाउडर एक चम्मच। और मैंने किसी भी मसालों को ऐड नहीं किया है, बस उन्हीं सब चीज़ों से ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा Afghani egg curry. और मैंने ग्रीन चिल्ली ले लिया था, इसीलिए मैं इसमें रेड चिल्ली भी ऐड नहीं करूँगी। दो ग्रीन चिल्ली से अच्छा अच्छा वो तीखा सा था तो उससे अच्छा आ जाएगा इसमें तीखापन। तो ये देखिए हमारा मसाला भून चुका है। अब इसमें मैं कसूरी मेथी ऐड करूँगी। कसूरी मेथी भी डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। अब चलिए इसमें हम पानी को डालते हैं। ये देखिए, और ये ग्रेवी थोड़ा सा गाढ़ा ही रहता है एग करी का, Afghani Egg curry का। तो ये देखिए इस तरीके से हम, मैं अभी ये क्या बोलते हैं <laughs> अभी मलाई ऐड नहीं करूँगी, बाद में ऐड करूँगी ऊपर से गार्निश करने के लिए, इसमें नहीं डालूँगी। और ये देखिए हमारा ग्रेवी का कंसिस्टेंसी कितना अच्छा है। अब इसमें हम एग को डाल देंगे ताकि एग में भी हमारा जो ग्रेवी है ना वो अच्छी तरह से चला जाए और बहुत ही स्वादिष्ट स्वादिष्ट बने खाने में। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का कुछ बनकर तैयार होगा ये Afghani egg curry. तो चलिए अब इसे हम सर्व करके दिखाएंगे। पाँच फाइव मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे बॉईल कर लेंगे अच्छी तरह से।
अब इसे सर्व करके दिखाते हैं। ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है। तो इस तरीके से भी आप ज़रूर एग करी बनाएं। हमेशा एक ही टाइप का खा खा कर बोर हो गए होंगे तो आप ज़रूर चेंज करें अपने ग्रेवी का टेस्ट। और ये देखिए बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है। आप एक बार बनाएंगे ना तो आपको मन करेगा कि इसी टाइप से हम बनाएं और खाएं एग करी। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही सुपर और डिलीशियस बना है ये। तो ट्राई करिए आप घर में इसे बनाइए और घर वालों को भी खिलाइए। अब इसके ऊपर मैं धनिया पत्ता से गार्निश कर दूंगी एग करी को, जिससे कि स्वाद और भी दुगुना हो जाएगा। तो चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। Okay bye.